तो एक दिन मैं बहुत परेशान बैठा था, तो मेरे एक दोस्त ने कहा कि ले आज तेरी बोरियत मिटाता हूँ, तू मेरे साथ चल। और वो मेरे को अपने साथ एक कोई डेयरी बूथ पे ले गया और वहां उसने मेरे को एक सिगरेट दे दी, एक सिगरेट जलाई और कहा कि ले इस सिगरेट को पी ले, आज तू ये सिगरेट पिएगा ना तो तेरी जिंदगी की सारी बोरियत दूर हो जाएगी। जब जब पार्टी जाता तब तभी करता था एंजॉय करने के लिए। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ दोस्तों कि अब उसकी जो है वो पहले जैसे सपोज एक सिगरेट पीने से उसको जो मजा या जो खुशी महसूस हो जाती थी, अब वो एक सिगरेट पीने पे नहीं होती थी। अब उसे एक की बजाय दो सिगरेट पीनी पड़ती थी अगर उसे एंजॉय करना है तो। धीरे धीरे क्या हुआ कि पहले तो वो सिर्फ पार्टी पार्टी ले रहा था, अब वो हफ्ते में दो बार, हर बुधवार और शनिवार अपने दोस्त के साथ जाकर के और गांजा पीने लग गया था। उठ के कहीं जाने के लिए, कुछ करने के लिए तो गांजा चाहिए, तब उनका डोपामिन बढ़ेगा, उन्हें कुछ अलर्टनेस आएगी, उन्हें कुछ समझ में आएगा तो वो चलेंगे, नहीं तो नहीं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अनंत राठी, मनोचिकित्सक एवं नशा मुक्ति विशेषज्ञ, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले एक लगभग 17-18 साल का लड़का जिसका कि नाम राहुल था, वो अपनी फैमिली के साथ आया और वो जो है नशा करने लग गया था। तो मैंने उससे पूछा कि भाई अभी तो तुम्हारी जो है वो कॉलेज ही चल रही है, इस कॉलेज लाइफ में तुम्हें नशा करने की या गांजा पीने की, एक्चुअल में वो गांजा पिया करता था, तो इसकी कहाँ ज़रूरत आ गई? तो उसने धीरे धीरे फिर मेरे को बताना शुरू किया कि डॉक्टर साहब ऐसा है कि कॉलेज के अंदर कोई विशेष पढ़ाई तो होती थी नहीं, जो कुछ भी ऐसा खास कुछ करने को होता नहीं था, एक जो है <clears throat> मोनोटोनस सी लाइफ हो गई थी, ये वो वर्ड यूज करता था। जिंदगी में कोई एक्साइटमेंट नहीं था कि आज कुछ ये करेंगे वो करेंगे, पढ़ेंगे लिखेंगे खेलेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं। मोनोटोनस लाइफ, वहां चले गए और इधर उधर गप्पे मारी आ गए, कुछ भी हैपनिंग हो रहा नहीं हो रहा था जिंदगी के अंदर। एक बोरियत भरी सी जिंदगी चल रही थी। वही रोज सुबह उठ के नहा धो के नाश्ता करके कॉलेज चले जाओ, फिर वापस आकर के सो जाओ, पढ़ना है तो पढ़ो, नहीं पढ़ना है नहीं पढ़ो। लाइफ के अंदर कोई एक्साइटमेंट, कुछ थ्रिलिंग, ऐसा कुछ भी था ही नहीं। मतलब एकदम जो है मैं बोर महसूस कर रहा था, चिड़चिड़ा सा हो गया था कि पता नहीं कहाँ लाइफ जा रही है, क्या कर रहा हूँ क्या नहीं, मुझे क्या करना चाहिए, ये सब चीजें होने लग गई थी। तो एक दिन मैं बहुत परेशान बैठा था, तो मेरे एक दोस्त ने कहा कि ले आज तेरी बोरियत मिटाता हूँ, तू मेरे साथ चल। और वो मेरे को अपने साथ एक कोई डेयरी बूथ पे ले गया और वहाँ उसने मेरे को एक सिगरेट दे दी, एक सिगरेट जलाई और कहा कि ले इस सिगरेट को पी ले, आज तू ये सिगरेट पिएगा ना तो तेरी ज़िंदगी की सारी बोरियत दूर हो जाएगी। तू एक ऐसी ज़िंदगी में घुसेगा जिसकी तूने कल्पना नहीं करी थी, लेकिन तूने चाहत ज़रूर करी थी कि मेरी भी लाइफ ऐसी हो। तुझे इतना मज़ा आएगा, इतना हाई फील करेगा, तुझे लगेगा कि आसमान में उड़ रहा हूँ, ज़िंदगी तो यही है, बाकी वो तो एकदम बेकार ही थी और तुझे सारे रंग, सारे सपने तेरे ऐसे पूरे होते हुए नज़र आएँगे। बस तू ये सिगरेट पी करके देख, तेरी बोरियत एकदम खत्म। तो उसके कहने पे उस लड़के ने वो सिगरेट पी करके देख ली, वो अनजान था कि इसके अंदर गांजा है। तो सिगरेट पी तो सिगरेट पीने के थोड़ी देर बाद वो हाई हो गया। सडनली उसको सब कुछ अच्छा महसूस होने लगा, दिमाग रिलैक्स हो गया। तो उसे लगा यार ये तो बहुत शानदार है, एकदम हाई दिमाग में फील कर रहा है, कोई टेंशन नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, और म्यूजिक बहुत अच्छा सुनाई दे रहा है, कलर्स बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं, सब चीज़ें बहुत ध्यान से नोटिस कर रहा है वो। तो ये सारी जो है उसको होने लग गया। तो उसे लगा यार ये क्या सिगरेट थी, इसने तो मेरी लाइफ की जो बोरियत थी, जो डिप्रेसिंग पार्ट था, जो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, एकदम उदास सा बैठा रहता था, उस उदासी को इसने मिटा ही डाला। ये तो गजब की ही चीज है। तो उसने पहली बार दोस्त के कहने पर ये चीज अपनी लाइफ की उदासी या बोरियत मिटाने के लिए इस्तेमाल करी। फिर आगे क्या हुआ दोस्तों कि जब उसे ये अच्छा लगा तो फिर वो रात उस दिन उस जो अपने दोस्त के साथ पार्टी करने डिस्को में चला गया ये वो। फिर उसने क्या है, जब जब पार्टी जाता तो वो पार्टी जाते समय इसका गांजे का इस्तेमाल, गांजे की सिगरेट पीना शुरू कर दिया उसने। जब जब पार्टी जाता तब तभी करता था एंजॉय करने के लिए। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ दोस्तों कि अब उसकी जो है वो पहले जैसे सपोज एक सिगरेट पीने से उसको जो मजा या जो खुशी महसूस हो जाती थी, अब वो एक सिगरेट पीने पे नहीं होती थी। अब उसे एक की बजाय दो सिगरेट पीनी पड़ती थी अगर उसे एंजॉय करना है तो। धीरे धीरे क्या हुआ कि पहले तो वो सिर्फ पार्टी पार्टी ले रहा था, अब वो हफ्ते में दो बार, हर बुधवार और शनिवार अपने दोस्त के साथ जाकर के और गांजा पीने लग गया था। हफ्ते में दो दिन पीने लग गया। धीरे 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 ऐसा हो गया कि कुछ समय में उसकी फ्रीक्वेंसी इतनी बढ़ गई कि वो दिन में दो बार गांजा पीने लग गया। सुबह और शाम दो बार गांजा पीने लग गया। कुछ लोग तो खाना खाने के बाद जस्ट पीने चले जाते हैं गांजा, सिगरेट पीने चले जाते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक वो कुछ ही समय में आ गया। जरूरी नहीं है कि सारे यहाँ से यहाँ तक बहुत जल्दी आ जाएं, लेकिन जो ये डोज बढ़ी इसको हम कहते हैं टॉलरेंस। यानी सेम अमाउंट ड्रग की उतना इफेक्ट नहीं पैदा करती, उस सेम इफेक्ट को पैदा करने के लिए ड्रग की अमाउंट को हमें बढ़ाना पड़ेगा। पहले जब पार्टी पार्टी में पीता था, अब वो दिन में दो बार पीने लग गया। पहले एक सिगरेट पीता था, अब वो दो दो सिगरेट पीने लग गया। तो ये टॉलरेंस की वजह से।
अब वो गांजे का पूरी तरह से एडिक्ट हो गया था। उसके ऊपर जो उसका शौक था, एक शौकिया तौर पे पिया था उसने एक्सप्लोर करने के लिए क्या है क्या नहीं, वो शौक से उसका नशा बना और नशे से अब उसकी मजबूरी बन गया कि दिन में दो बार उसे गांजा पीना ही पड़ता है। नहीं पीता तो क्या होता है, नहीं पीता तो क्या होगा, इसके लिए हम गांजा हमारे दिमाग में क्या करता है इस मैकेनिज्म को समझते हैं। जो गांजा होता है कैनबिस, वो हमारे दिमाग में डोपामिन नाम के केमिकल को बढ़ाता है। ये डोपामिन जो होता है ये खुशी का रसायन है, इससे हमें खुशी महसूस होती है। हालांकि इसको बढ़ाने के कई तरीके हैं जिनके बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये कैनबिस उसका डोपामिन को सडनली और बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ाने का एक तरीका है। तो बहुत ज्यादा खुशी, बहुत ज्यादा हैप्पीनेस महसूस होती है। ऐसे जो जिंदगी एक डल और लगती थी, ड्राई लगती थी, वो एकदम खुश लगने लग जाती है। तो ये खुशी बहुत ज्यादा उसे महसूस होने लग जाती है। लेकिन जैसे इस कैनबिस का असर उतरेगा तो ये खुशी किसमें बदल जाएगी दोस्तों? उदासी में। अब दिक्कत क्या होती है दोस्तों कि जो कैनबिस सपोज डोपामिन के लेवल को उसने एक्स से बढ़ा के एक्स स्क्वायर कर दिया, अब जैसे ही कैनबिस का असर मिटाना तो ये विड्रॉल फीचर में इसका वापस डोपामिन का लेवल क्या आएगा? एक्स नहीं आएगा, अंडर रूट ऑफ एक्स आएगा। मतलब जो साधारण सामान्य अवस्था में उसके दिमाग में डोपामिन का लेवल था उससे भी कम चला जाएगा। अब उसकी जिंदगी में कोई खुशी नहीं, जो पहले फिर भी थोड़ा बहुत लोगों से मिल लेता, बात कर लेता, कॉलेज चला जाता, थोड़ा बहुत पढ़ाई कर लेता, कुछ तो कर रहा था, लेकिन अब तो वो ऐसा हो गया कि उसका उठने का, पढ़ने का, कहीं जाने का, किसी से बात करने का कोई मन करता ही नहीं है। सिर्फ और सिर्फ गांजा पिया सो गए वापस आए, गांजा पिया सो गए वापस आए। उठ के कहीं जाने के लिए, कुछ करने के लिए तो गांजा चाहिए, तब उनका डोपामिन बढ़ेगा, उन्हें कुछ अलर्टनेस आएगी, उन्हें कुछ समझ में आएगा, तो वो चलेंगे, नहीं तो नहीं। इतनी डिपेंडेंस हर एक में नहीं होती। अगेन लोग बहुत, बहुत से कमेंट करते हैं कि हम तो कभी कभार ही पीते हैं, दस साल से पी रहे हैं। बिल्कुल सही, बहुत अच्छी बात है, आप कभी कभार भी पी ही पी रहे हैं, ये भी बहुत बड़ा एहसान ही कर रहे हैं, पीना तो वो भी नहीं चाहिए। लेकिन <clears throat> जिस दिन जो है इसका ये जो दिमाग में कैनबिस हमारे जो न्यूरो सर्किट्स होते हैं उसमें परमानेंट चेंजेस पैदा करता है। जो हमारे न्यूरो सर्किट्स हैं ब्रेन में, हमारे जो न्यूरॉन्स हैं उनके आपस में जो कनेक्शन है उसमें गांजा कुछ परमानेंट चेंज पैदा करता है। अब ये परमानेंट चेंज कुछ लोगों में तो पहली डोज से ही हो जाता है, एक बार गांजा पिया और उनके दिमाग की सर्किटरी बदल जाती है, उसमें न्यूरॉन्स क्या में क्या केमिकल चल रहे हैं वो बदल जाते हैं। कुछ लोगों में इसको बदलने में दस साल का समय लग जाता है, ठीक है।
तो जब ये परमानेंट चेंज आएगा न्यूरो सर्किट में तो इसका मतलब फिर उसके बाद उनके डोपामिन अपने आप नहीं बनेगा। ऐसा परमानेंट चेंज आ गया, अब उसको बनाने के लिए उन्हें गांजा लेना ही पड़ेगा। अब ये पहली डोज में भी हो सकता है, दस साल के अंदर कभी भी हो सकता है, पर ये चेंज परमानेंट होता है। और जब ये परमानेंट चेंज हो गया तो फिर उनमें साइकेट्रिक सिम्टम्स डेवलप होने लगते हैं। क्या क्या? बहुत से लोग तो साइकोटिक हो जाते हैं, हेलुसिनेशन होने लगते हैं, चीजें ऐसी जो दूसरों को नहीं दिख रही इनको दिख रही है, कानों में आवाजें आ रही है, डर लग रहा है, वो मुझे मार देगा, वो मुझे ऐसा कर देगा, मेरा पीछा कर रहे हैं, इस तरह से। कुछ मेनिक हो जाते हैं, अपने आप को बड़ा आदमी समझने लगते हैं, नरेंद्र मोदी क्या है, मेरे पीछे कुछ नहीं है, ये वो मेनिक। कुछ को पैनिक अटैक्स आने लगते हैं, इतनी घबराहट होती है कि उनसे कंट्रोल ही नहीं होती। तो ये बहुत से features permanent change in neuro circuits होने के कारण गांजे के दुष्प्रभाव से हो सकते हैं। तो अब आप समझे होंगे कि गांजा जो है वो डिप्रेशन का इलाज नहीं है, ये एक temporary method of to increase dopamine in high level, बहुत ज्यादा मात्रा में डोपामिन को दिमाग में बढ़ाने का एक शॉर्ट टर्म तरीका है, डिप्रेशन का इलाज नहीं है। और ये शॉर्ट टर्म तरीका अगर किसी ने अपनाया तो जो विड्रॉल सिम्टम्स आएंगे और या फिर जो permanent changes in neuro circuits होगा, उसमें या तो वो साइकोटिक हो सकता है, मेनिक हो सकता है, एंग्जाइटी के बहुत अटैक आ सकते हैं उसको, या फिर इतना लिथार्जिक हो जाएगा कि उसको कुछ करने की इच्छा नहीं रहेगी, गांजा पिएगा तो ही चलेगा नहीं तो नहीं, या गांजा पिएगा तो ही एंजॉय करेगा नहीं तो नहीं। तो इस तरह की सिचुएशन भी आ जाती है। तो अब अगर कोई व्यक्ति या कोई बच्चा ऐसा महसूस करता है कि मेरी लाइफ मोनोटोनस है, बोरिंग है, मन नहीं लग रहा, पढ़ाई में इच्छा नहीं हो रही, ये वो, तो आपका जो नशा करना सॉल्यूशन नहीं है। आप अपने काउंसलर से मिलें, आप अपने Psychiatrist से मिलें, आप अपनी फैमिली से बात करें कि मुझे इस तरह सा महसूस हो रहा है, मैं क्या करूं, मैं लाइफ में क्या करूं कि मुझे कुछ एक्साइटमेंट लगे, मुझे क्या करना चाहिए, वो आपको गाइड करेंगे। नशा इस चीज को बोरियत मिटाने का या डिप्रेसिव सिम्टम्स मिटाने का कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।